कहानी की क्यारी में आज की कहानी है जीवित्पुत्रिका अर्थात जितिया व्रत कथा। एक जगह पाकड़ के पेड़ के नीचे चील और सियारिन रहती थी। दोनों पक्की सहेली थी। एक बार उन्होंने जितिया व्रत करने का सोचा और फिर व्रत किया। उसी दिन नगर का एक व्यापारी मर गया, पर सियारिन को नहीं रहा जा रहा था। उसको बहुत भूख लगी थी। वह व्यापारी जिसका दाह संस्कार वही मरुस्थल पर हुआ था, वहाँ चील और सियारिन रहती थी। सियारिन ने उसको खा लिया, जिससे उसका व्रत टूट गया, पर चील ने वह व्रत पूरा किया। दूसरे जन्म में दोनों ने ब्राह्मण भास्कर के यहाँ जन्म लिया। दोनों बहनें बनी। चील बड़ी बहन और सियारिन छोटी बहन के रूप में जन्मी। चील का नाम शीलवती रखा गया और सियारिन का नाम कपूरावती रखा गया। शीलवती की शादी बुद्धिसेन से हुई और कपूरावती की शादी नगर के राजा के साथ हुई, जिसका नाम मलय केतु था। भगवान जीमूतवाहन के आशीर्वाद से शीलवती के सात पुत्र हुए, पर कपूरावती के सभी बच्चे जन्म लेते ही मर जाते थे। जब शीलवती के सातों पुत्र बड़े हो गए, तब वो राजा के दरबार में काम करने आने लगी। कपूरावती के मन में उन्हें देखकर ईर्ष्या की भावना आ गई। उसने सातों बेटों के सर कटवाकर उन्हें नए बर्तन में रखकर और लाल कपड़े से ढकवाकर शीलवती के पास भिजवा दिया। यह देखकर जीमूतवाहन भगवान ने मिट्टी से सातों भाइयों के सर बनाए और सभी के सर को उनके धड़ से जोड़कर उन पर अमृत छिड़क दिया, जिससे उनमें जान आ गई। सातों बेटे जिंदा होकर घर आ गए और जो कटे सर कपूरावती ने भेजे थे वो फल बन गए। वहाँ कपूरावती यह सुनने को व्याकुल थी कि कब शीलवती के घर से खबर आए। जब कोई खबर नहीं आई तब वह खुद बहन के घर चली गई। वहाँ सबको जिंदा देखकर वो बेहोश हो गई। जब उसे होश आया तब बहन को उसने पूरी बात बताई। उसे अपनी करनी पर पछतावा हो रहा था। शीलवती को अपने पूर्व जन्म की बात याद थी। वो कपूरावती को लेकर उसी पाकड़ के पेड़ के पास गई और उसे सारी बात बताई। यह सुनकर कपूरावती मर गई। जब राजा को इस बात की खबर मिली तब उन्होंने उसी पाकड़ के पेड़ के नीचे कपूरावती का दाह संस्कार कर दिया। यही जितिया व्रत की पौराणिक कथा है। यह व्रत बच्चों के लिए किया जाता है। यह शुभ कामना के लिए किया जाता है।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।